हेलो एवरिवन मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बेसिक्स ओफ जूपिटर नोटबुक अगर अभी तक आपने जूपिटर को इंस्टॉल नहीं किया है अपने सिस्टम में डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है जाओ और जूपिटर को इंस्टॉल करो और अगर इंस्टॉल नहीं करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है एक और तरीका है जूपिटर नोटब जो आप इंस्टाल करोगे ओफ लाइन चेलेगा और जो आप अभी जिस तरे जो प्रोसेस मैंने बताया यह ओनलाइन रहेगा इसके लिए आपको इंटरेट कनेक्शन चाहिए होगा और एक बर इंस्टाल करोगे तो जैसे ही आप उसको उपेन करोगे ब्राउजर में अपेन ह नहीं होगी तो मैं ऑफलाइन वाला यूजर करने वाला हूँ जो मैं इंस्टाल कर रखा हूँ ओपेन में उसको कैसे करोंगा मैं अपना टर्मिनल ओपेन कर ले रहा हूँ और यहां पर मैं लिख होंगा जूपिटर स्पेस नोटबुक बी डवलो के एंटर हाड़ली कुछ सेकंड लगें और मेरा यह जूपिटर नोटबुक ऑपन हो गया रइट अगें इस सारे फोल्डर क्या सो कर रहे है जूपिटर नोटबुक में यस पे अपको ध्यान नहीं दिना इस्पोज मेरे डेस्टॉप पे किया होता दो डेस्टॉप पे इतने फोल्डर से शर्य आंच करते अगें अग्यें आप अगिन हो गया अग्या ओपन करोगे तो इस आए फोल्डर सो नहीं करें बस यह इडिफरेंश हाएगा सीधे एडिटर ओपन होगा जौम लोग का अग् ओपिन ओपन होगा इसके पहले वाला पेज याणि कि यह वाला पेज ऊपें नहीं होगा क्योंकि आपका लोकल पे नहीं है लोकल होस्ट पे नहीं है धीडमेरा अनलाइन उपन करोगे तो फिर ऐसा कोई folder स्ट्रक्शर सो नहीं करेगा तो यह है हमारा जिप्टर नोटबुक का एडिटर राइट और इसको बोलते हैं हम सेल यह दिख रहा है यह हमारा सेल है अगर मल्टिपल सेल चाहिए तो प्लस पे क्लिक करो जितने सेल चाहिए आ जाएंगे अगर सेल को हमें कट करना है तो यहां पे सीजर दिख रहा है इस पे क्लिक करो सेल कट हो जाएंगे इन्हीं सेल में हम कोड लिखने वाले हैं सेल हमारे दो तरीके के होते हैं एक कोड और दूसरा मार्कडाउन मतलब जिसमें आप अपने कमेंट लिख सकते हो पाइथन कोड नह मतलब इसमें नॉर्मल इंग्लिस लेंग्वेज में आप जो भी लिखना चाहते हो है आई आम लेर्निंग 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 पाइथन जुपिटर नोट बुक हीर नोट बुक हीर इसके हुपिट को पाइथन को फैंट गहरीं पाइथन आएज रिखेंगे जैसे हैं म्य Owl सब उसके अपको सिर्ट करना जो होड़ो уст विए प्रिंट, प्रेंथिस में, I hope इतनी python आती होगी, hello world, अब इस cell को run कैसे करेंगे, run करने के लिए again, shift, enter, और output आ गया, hello world, again, suppose फिर आपको जैसे a में आपने लिया, आपको 10 store करना है, fine, इस cell को run करना है, shift, enter, अब b में 20 store करना है, इस cell को run करना है, shift, enter, दोनों को add करके print करना है so print a plus b, shift, enter, वहरा output आ गया 30, अब जैसे suppose आपको print करना है, print product, अब दोनों नंबर का a और b को आपको product निकालना है, तो again आप दूसरे cell में भी कर सकते हो, और same cell में भी कर सकते हो, आप सिर्फ enter करोगे तो देखो, जितना space चाहिए, इस cell में मिल जाएगा, suppose आपको ऊपर जो a और b है उनको multiply करना है, तो अब a ऊपर जितना आपने code लिखा है, वह अभी भी exist करता है, हर cell में उसको use कर सकते हो, ऐसा मत सोचना हो, cell के साथ खत्म हो गया, right, तो a और b को है multiply करना है, तो हम कैसे करेंगे, print a into b, अभी देखो, यह दोनों लाइन मेंने एक ही cell में लिखा है, यह दोनों लाइन मैंने एक ही cell में लिखा है, दो अलग लग cell में लिखा है, मैं सिर्फ यह दिखा रहा चाहता हो, कि एक cell में आप multiple line code भी लिख सकते हो, तो shift enter, देखो, product 200, fine, so इस तरीके से हम cell में code को लिख सकते हैं, और जो आपका cell होगा वहाँ प कर रहा है, so I hope cell क्या होता है, clear हो गया होगा, दूसरा, सबसे बढ़ा फाइदा क्या है, जुप्टर नोट बुक को यूज करने का, कि यह 40 से ज्यादा languages को support करता है, आप चाहो तो Ruby and Rails जो language है, उसको भी आप यहाँ पे सीख सकते हो, और भी बहुत सारे languages हैं, और एक और इस क्या है, कि आप इसमें किसी भी एक particular line में suppose आपको कुछ चेक करना है, जैसे मानलो आपको इस line में कुछ change करना है, तो आप इस line में change करके सिर्फ इस specific line को run कर सकते हो, जैसे हेलो वर्ल्ड, how are you, और shift, enter, SL को आपने run कर दिया, इसका value change हो गया, बाकी पूरा program हमें फिर से run कर नहीं पड़ा, बट अगर यही program आप जूप्टर notebook में अगर आप सीख रहे हो, एक beginner हो, अगर एक intermediate भी level पे भी हो, और सीख रहे हो, same program को अगर आप लिखते हो, VS code में, जैसे मेरा VS code है, अगर मैं इसमें 3-4 line का code लिख हो, जैसे print, hello, world, right, और मैं यहाँ पे दो variable ले लेता ह आएगा, 37B में, shortcut है, python में, और फिर मैं लिखता हूँ, print, a, plus b, then उसके बाद फिर मैं कुछ लिखता हूँ, print, hello, just that, okay, अब इस, यह पूरा हमारा फाइल है, जिसको हमने save कहां किया है, desktop पे किया है, मैं आपको दिखायता हूँ, यह दोखो, हमारा फाइल जो है, desktop पे save है, demo.py, और इस फाइल को मैंने कहां open किया है, visual studio code में, right, अब इस फाइल को, अब जब भी हम run करेंगे, vs code में, तो हम पूरे फाइल को run करेंगे, ठीक है, तो कैसे run करेंगे, हम python का interpreter, program कहां save है, desktop पे, तो पहले हमें terminal को desktop पे लेके जाना होगा, तो cd, मतलब c for change, d for directory, and desktop, हम desktop पे आगे, अब python का interpreter का नाम क्या है, python 3, space, then file का नाम, जिसको मैं execute करना है, तो demo.py, enter, देखो, output आगया, अच्छा, suppose अब मुझे इस line में कुछ change करना है, right, but मैं नहीं चाहता हूँ कि ये सारे जो बाकी हमारे statement है, फिर से execute हो, तो मैंने इसमें change कुछ भी किया, जैसे hello world, how are you, जो भी correction करना था, मैंने यहां कर लिया, but अब पॉसिबल है क्या, कि मैं सिर्फ इस line को अब run कर पाऊ, नहीं, आप जब भी file को run करोगे, पूरी file run होगी, पूरा code फिर से run होगा, आप सिर्फ किसी एक particular line को नहीं run कर सकते हैं, यहां पे, but Jupyter notebook में ऐसा नहीं है, अगर त किया, जैसे A की value गलती से 10 कर दिया है, आपको उसको 30 करना है, तो इसको change करो, 30, बस इस cell को run कर दो, हो गया, बाकी B वाले cell को run करना ही, कोई जरूरत नहीं है, अगर नहीं करना है, तो मत करो, आपको सिर्फ print product, print A into B, इस cell को run करना है, run करो, देख, value change हो जाए, क्योंकि A की value change हो चुकी है, तो यहाँ पर क्या फाइदा है, किसी भी particular cell को आप run कर सकते हो, और अगर script mode में आप program run करते हो, किसी भी IDE में, मतलब, integrated development environment, तो वहाँ पर यह possibility नहीं है, ओके, next is, अब जैसे देखो, suppose आपका दो variable है, जैसे X, Y, assign with 6, 5, यह मैंने run कर दिया, अब X और Y को add कर कर प्रिंट करना है, तो अब क्या लिखोगे, print X plus Y, shift enter, output आगया 11, बट, Jupiter notebook में, अगर आपको print लिखने के जरूरत नहीं है, आप simple X plus Y लिख दोगे, तब भी आपका output सो कर देगा, देखो 11, बस यहाँ पे out 11 लिख के आएगा, मतलब, यहाँ बता रहा है कि इस statement से, यह output generate ह हो रहा है, अगर हम प्रिंट कर देंगे उसको तो आउट लिख के नहीं आएगा, क्योंकि हमने command दिया है कि जो X plus Y से value आई उसको print कर दो, यहाँ पे हमने command नहीं दिया कि X plus Y से value आएगी उसको print करना है, तो इसने खुदी बता दिया, कि इस statement से, यह output generate होगा, तो एक of Jupiter notebook, अगर आप beginner हो, Python सिखना सुरू कियो हो, या machine learning या data science, तो आज के time में 70-80% जिगह पे Jupiter notebook से सिखाया जा रहा है, एक और कमाल की बात यह है Jupiter notebook में, कि जो पूरा code आपने लिखा है न, इसको आप PDF format में, या किसी भी और format में, Excel format में, sorry, Excel नहीं, Word format में, यहाँ से आप download कर स यह देखो, HTML format, markdown हो गया, notepad हो गया, जैसे notepad आपका python हो गया, अब देखो, यहाँ python format में download करता हूँ, यह देखो, यह मेरा download हो गया, इसको में discard कर देता हूँ, I think कुछ मेंने गरबड कर दिया, file downloaded as, अगें एक बार और करता हूँ, python, py, keep, अब में इस file को open करता हूँ, यह हमारा file देखो, जो हमने code लिखा था, पूरा code आ गया, इसको में चाहें तो VS code में open कर सकते हैं, इसको अगर VS code में open करना चाहें, तो यह देखो, VS code में file, open file, downloads, and 1238, this one, open, यह देखो, हमारा पूरा जी तो code हमने लिखा था, यह देखो, cell number के साथ, यह हमारा यह देखो, जो हमने markdown cell में लिखा था, वो comment की तरह आ आ गया, फिर यह देखो, in 6, यह हमारा run cell, यह देखो, इसको हम run cell को run करना है, run cell, यह देखो, यह देखो, यहां पर output जनरेट हो जाएगा, right, so this is the beauty of the Jupiter notebook, so, अगर आप Jupiter notebook नहीं उसकरते हो, तो य Thank you.